आदानम नमो आया नमो अच्छाराण नमो पूरों सब्छाब नमो पूरों सब्छाबूरों मंगलम थालों आमदियों मंगलम गातमो प्री मंगलं कुंद कुंदा द्यो जैन धर्मोस्तु मंगलं सर्व मंगल मंगल्यं सर्व कल्याण कारिकं रानं सर्व धर्मानं जैनं जैतु सासनं नमह समेशाराय स्वान भूत्या चकास्ति चित्सुभावाय भावाय शर्वभावांतरी चिए सुवे की सभा में समेशार फर्मागम ग्रंथ की कलस नंबर साथ के आधार से पूजी गुर्देव शरी के जो उस कलस पर प्रवचन हुए है उनमें हमने यहां देखा कि परियाए में द्रव नहीं आता है द्रव की प्रतीती द्रव का ग्यान द्रव का अनुभव यह परियाए में आता है और तीन जो उसमें बोलाए थे कि परियाए एक समय है परियाए उत्पन होती है और परियाए में सुद्ध असुद्ध का भीत पड़ता है एक तीन बातें गुर्देव श्री के प्रवचन में आई थी और उसी को हमने ये घटित किया कि प्रतीती में आता है द्रवी परियाए में नहीं आता है द्रवी की प्रतीती आती है ग्यान आता है लेकिन उसमें एक बहुमूल्य एक सर्थ है अनिवा रता है कि वे परियाए अपने को ग्यायक भाव के सन्मुख ग्यायक भाव रूप भावे तक परियाए का जैसे परियाए एक समय उत्पन होने वाली सुद्ध दशा में ऐसा है उसका एक और गजब का काम है जिसको जैसे नाचार देब ने तीन सो बीच नंबर की गाता की टीका करता हुआ कहा कि वो भावना रूप है परियाए ध्यान रूप है परियाए भावना रूप है परियाए धे रूप नहीं है परियाए त्रकाली भाव रूप नहीं है ये 320 में लिया रत्नकंड सराप का आचार में सदास उब्दास कासली वाल जी साव ने भी ये भावना रूप है परिया ये लिया और द्रब्य संग्रह में भी भावती है परियाए अपने में अपने को द्रब्य के सन्मुक रूप द्रब्य की लक्ष रूप द्रग रूप भाती है उसका परियाए गत उसका ऐसा ही सुभावे बाने का बाने का उसका सुभावे तरकाली भगवान आत्मा बावना रूप नहीं है उसका काम बाना नहीं है ए चर्चा सुबह में हुआ था अब देखिए यहां पर क्या कहते हैं 82 पीछ पर था ना सामर्थ की प्रतीती आई द्रव्य का सामर्थ कितना है ऐसी प्रतीती आगए मिल गए आपको 82 पर मिला बीटा जी आपको कहां पढ़ते हैं हम नहीं ख्याल मैं देखो प्रोजेक्टर पर आ रहा है देखो 82 प्रत आया और तुम मंगलार्थी होगे नहीं हो कैसे मंगलार्थी हो मंगलार्थी कर समझते हो न छेरे पर स्माइलिंग बोडी में स्मार्टनेस द्रश्टी एकदम दूर दूर द्रश्टी पक्का इरादा ऐसे बच्चों का एड्मिशन होता है यहां पर और तुमारी द्रश्टी तो बहुत सूक्ष में है बताओ कौन से पेश पर पढ़ रहे हैं फन 82 पेश पर पढ़ रहे हैं कहां पढ़ रहे हैं बताओ इसको इसे बताओ भाईया को बताओ हां कहां पढ़ रहे हैं नीचे वाला है ना मिला नीचे का पेराग्राफ में उपर की चौती पंक्ती से पढ़ा था अपन ने तो उसमें तीसरे में द्रव्यका सामर था कितनी है ऐसी प्रतीती आगई गजब का बत बोल क्या कहते हैं देखो क्या लास्ट संटेंज तो गुर्देव ने क्या लिया जेन में जन्म हुआ तुझे जेन तत्तुका ख्याल आगिया इतना लिया ख्याल आए अब आप देखिए क्या कहते हैं सुद्धने के आदीन जो वस्तु है उस पर द्रश्टी गई एह देखो अपने पंडित नहरू की जीवनी भली नहीं पड़ी हो लेकिन उन्होंने अपनी जीवनी लिखी है मात्मा गांदी ने अपनी जीवनी लिखी टॉल्ट स्टॉय ने अपनी जीवनी लिखी टैगोर ने अपनी जीवनी लिखी भाग्षन जी की जीवनी आई नाटक समय सार के रचाईता बनार सिदास जी की जीवनी आई पता है यह मैं चर्चा क्यों करता हूँ आपसे कि मेरे को सन 1972 में हमारे घर के एकदम नजदीक ये ग्रीस्व कालीर प्रसिक्षन सिविर लगा तो उसमें ये बाली बात हमारे दिमाग में कौंधी कि जब इन इन लौकिक पुरसों ने अपनी जीवनी लिखी है तो कुंद कुंद ने भी अपनी जीवनी लिखी होगी तो क्या लिखा होगा उन्होंने अपनी जीवनी में कि मेरे को आत्मा का अनभव कैसे हुआ आया कि समझ में नहीं आया उन्होंने भी समेसार आदी जो ग्रंथ उन्होंने रचना की है उसमें ये बाली बात जरूर आई होगी वहां से हमने ये पकड़ करी कि इन्होंने कैसे अपनी आत्मा को ख्याल में ले लिया तो जैसे इन्होंने लिया वैसे ही हम लेंगे और उनसे पहले दी जे पूरब सिब गए जाएं जे हैं और सब ये ही मुनी नाथन है कहिए ये ही कला है दूसरी कोई कला नहीं है पता हो ख्याल में नहीं आती बात इमर्ती खाओगे तो काई से मुह से रस्गुल्ला खाओगे तो काई से के मुह से और पपड़ी खाओगे तो काई से क्यों मूँ से 25 में आया तुम्हाई अकेले नहीं खाओगे सवाई ही खाइंगे समझा बाताती है तो कुंद कुंद ने कैसा आत्मा कानुभव किया इसको प्रबचन सार में अमर्चन राचार दीव ने लिया है अरे हम भी पहले ऐसे ही थे फिर हमारे ये आत्मा का आलहाद हो गया हमको ये आत्मा ख्याल में आ गया तो वो कैसे ख्याल में आ जाता है ये सारी बात यहां पर आ रही है इस पेराग्राफ में देखिए लास्ट पेराग्राफ सुद्दने के आधीन जो वस्तू है वस्तू है वस्तू है पहले ये बाली बात बराबर है तो वो वस्तू है पहले ये रखना है है उस पर द्रस्टी गई वस्तू है पर द्रस्टी गई इसका मतलब कि पहले द्रस्टी वस्तू पर नहीं थी तब भी वस्तू तो थी क्या समझ में आया नहीं समझ में आया नहीं आया ना क्या समझ में नहीं आया ये तो समझ में आया होगा क्योई बात नहीं वस्तू पर द्रस्टी गई तो पहले वस्तू पर द्रस्टी नहीं गई थी जब नहीं गई थी तब भी वस्तू तो थी और अब वस्तु पर द्रश्टी गई तो द्रश्टी पहले नहीं गई थी अब गई लेकिन वस्तु जो है वो नहीं उत्पन नहीं भी वो तो विद्धमान है वो मौजूद है यह बात सबसे पहले आत्मार्थी की समझ में आनी चाहिए कैसे आत्मा कानुभ होगा कैसे बेद ग्यान होगा कोरी बातों सुने गलगपपा से नहीं होता है गलगपपा समझते हैं ने हाँ यह चमड़े की जवान चला दी हो गया ऐसे नहीं होता है हमारे तो ऐसा कहते हैं गाल बजा दी और हो गया ऐसे धोड़ी होता एदे वो क्या कहरे हैं देखो बराबर समझो अच्छा इसब थोड़ा फोकस करना है जो वस्तु है बराबर पकड़ाया वस्तु है उस पर द्रस्ती कई किस पर गई वस्तु पर तो द्रस्टी जाने वाली कौन द्रस्टी नहीं गई थी कौन के द्रस्टी के बस्तू के बस्तू तो महीं की महीं थी भाई साथ पैंट समर्ण में आगे आगे ओर सुन्दर बाते बहुत घजब की बाते अभी तो थोड़ा चलने वाला है तो वे आधिन मुहां द्रग है ऐसा ख्याल में आया मन तब ये ख्याल में आया कि ए द्रस्टी के आधिन वस्तू है थोड़ा समझना वस्तू जब द्रस्टी नहीं गई थी तब वस्तू थी के नहीं और अब द्रस्ती चली गई तो बस्तू है के नहीं बराबर है अब जब द्रस्ती बस्तू पर गई तो बस्तू ख्याल में आ गई ओके इसको क्या कहा अच्छा ये बस्तू ऐसी है के जब तक इसकी द्रस्ती ना करो तब तक ये ख्याल में यही तो नियम निकल करके आया कि तुमारे आज तक ये बस्तू क्यों निद्रस्ती में आई क्योंकि हे द्रस्ती तुमने अपनी द्रस्ती द्रब्य पर नहीं की इसलिए द्रब्य ख्याल में नहीं आया पॉइंट सबन में आ गया इसका अर्थ ये निकला कि तुम द्रब्य तरकाली ये तुमारी द्रस्टी वाली द्रस्टी के आधीन है थोड़ा त्विश्ट है सब जो बाकि मैंने पढ़ा ख्याल वस्तू कौन सी द्रस्टी के आधीन है जो द्रस्टी वस्तू की द्रस्टी करे उसके आधीन है कौन द्रव किसके आधीन है कि द्रव द्रश्टी के आधीन है बरावर समझ में आ गया कि तुम कब फोटू तुमारी हमारे केमरे में कब किचेगी है उदारण देता हूं तुमको अभी ओ, ख्याल, समझना केमरा है, केमरा और केमरे में रील पड़ी हुई है बरावर है तो फोटू खिचेगी के नहीं खिचेगी खिचेगी हाँ खिचेगी खिचेगी बरावर है खिचेगी ठीक तो सबसे पहले मान लो देवेंद्र पंड़जी की फोटू खेचनी हो ठीक केमरा है और केमरे में क्या है पक्की बाद हो गई तो सबसे पहले तुम क्या करोगे बोनो फोड़ू किसकी खेच नहीं है देवेंदर पंड़ जी की केमरा तुमारे पास रील उसके अंदर पड़ी हुई है अब तुम्हें क्या करना है सबसे पहला किसे फोकस करोगे देवेंदर पंड़जी को केमरे को फोकस करोगे किस पर देवेंदर पंड़जी के ऊपर उन पर फोकस करना है किसे केमरे को देवेंदर पंड़क जी को क्या करना है उन्हें तो कुछा ही नहीं करना है पॉइंट समन में आ गया सबसे पहले क्या करना केमरे को फोकस करना ओके ख्याल मैं आए फर्स स्टेप ये हुआ अगर देवेंदर पंड़क जी की फोटू लेनी है तो यह अभी सिद्धान तो मैं खटित करेंगी अपन ठीक अब जो फोटू खिचेगी ओके अभी तक फोटू नहीं खिची अभी तक केबल केमरा फोकस हुआ है यह फोटू नहीं खिची है फोटू कब खिचेगी जब क्लिक किया जाएगा ओके समझ में आया और क्लिक करते ही क्या हो गया फोकस पहले किया था दूसरे नमबर पर क्या किया क्लिक किया तो फोटू कहां खिची केमरे में के रील में रील में रील काई में है केमरे में पहले केमरे को क्या किया फोकस ऐसे ही पहले बर्तमान उपयोग को पहले ये बस्तू है द्रव है है और है अब देविंद्र पंड़ जी है इन्हीं फोटू काई की खिचेगी एसे ही ये भगवान आत्मा यदी है ही नहीं पंड़ सबन में आया तो अब कैमरा देविंद्र पंड़ जी पर फोकस करने से पहले पंड़ जी है के नहीं है अब करा फोकस किस की तरफ देविंद्र पंड़ जी की तरफ अब तुमने करा लुहाड़ अताउजी की तरफ फो मन्दाजी की कब खिचेगी फोटू कभी खिचाई नहीं सकती और तुमने अपने बरतमान ग्यान उपियोग को किसके सन्मूख फोकस किया हुआ है परद्रब्यों पर, परद्रब के भावाँ पर, परद्रब की परियाए पर परियाए पर, राग पर उस पर तो तुमने लगाया हुआ एक कैमरा और क्या कह रहे हो, कि हमने हमारी फोटू खिच रही है कि किसकी, ये आतमा की भाईया, ये तुमारे, तुमारे यहीं चलता होगा गाओं है कि फोकस करो किसी को, और फोटू खिचे उसकी पर समझना आया, अगर आतमा का नभव करना है, उसकी द्रस्टी करनी है तो तेरे को, उस कैमरे को सर्वो और से समेट कर दिशा पर वर्तन करकर, जिसकी फोटू खिचनी है, उसके सनमुक लाना पड़ेगा, बुद्धी पूरबक समझना आया, ये धोटी तो पट्टा पैन लिया, और अंगोचा रख लिया, इससे नहीं होता कोई धर्मर्म वो ग्यायक परमात तो तक्तु के सनमुक उपियोग करना पड़ेगा, और ये क्रिया अंदर की है, भार की नहीं ख्याल में आया, ये खबर ही नहीं, भोटू केश नहीं नहीं आता, ये देखो यहाँ पर बात कही है क्लिक करना पड़ेगा, क्लिक का क्यार्थ हुआ, क्लिक का क्यार्थ हुआ, क्लिक का क्यार्थ हुआ, क्लिक का क्यार्थ हुआ और अपने में कोई भेदा ही नहीं रखा समझ में आया मैं तरकाली भगवान आत्मा हूँ ये जो वस्तु है ये मैं हूँ ये वस्तु है ये मैं हूँ ये वस्तु तरकाली जो एक मूल गया एक भाब है वह मैं हूँ ऐसी भावना रूप उसके अंदर एक एक समय की परियाएं में अपनी सटकानक युगता से जो हो रहा है वहाँ पर ये करता हो करके कारसंपन होता है वहाँ जाते हैं वहाँ तो काम ही नहीं बस सुबह से ले करके और रात के सौने तक हैं धोती धो के सुखा दो सुबह पैन करके मंदर चले जाओ और दाल धो दो और मर्यादा का कर लो एक दाए आई में निकल गया जीवनी निकल गया बस दोने में धोने में खाने में और पिने में के हम सोला का खा रह रहे हैं के बागईमे तु सोला का ही खा रहे हैं इसमें धर्म मान मान करके जीओन खतम हो गया लेकिन यहां तो कहते हैं कि तेरा जो बर्तमान का ज्ञान वपियूग है उसको फोकस कर उस वस्तु की सन्मूख कर वस्तु है है और है फेले रख इस बात को पढ़ते हैं यहां पर देखो जो वस्तू है उस पर दिश्टी गई तो वह आधीन वहां अध्रब है यह देखो तो उसको आधीन के नहीं आ गिया बस जो मैंने कहा ना कि महाराज हम समझ गए तुम बहुत ही उच्च कोटी के हो तुम अपना नियम नहीं बदलोगे जाएं पूरव से सुर उगता रहे पश्चिम में डूबता रहे रितुएं बदलती रहें काल परवर्तन होते रहें लेकिन तुम अपना नियम न बदलोगे क्या नियम न बदलेंगे क्या जब परियाएं मेरी द्रस्टी करेगी तो मैं उसके ख्याल में गजब की बात है कि तुमने नियम न बदला कि ना कि हम कब ख्याल में आईएंगे कि जब परियाएं हमारी इसका नाम है सुद्दने के आदीव चला आए आपको भास्रा तो ऐसी है आगे परिणमने कितना ही सुद्द और कितना ही असुद्द आसरव बंद और अजीव आदी देख रो छोड़ा लवाड़े जी देखना क्या सब्द लिया यहाँ पर गुर्देव सुरी ने आसरव बंद और अजीव आदी असुद्द इतना डीया है और संबर और प्रजणा मोख्ष यह शुद्द परंतु यह सुद्द और असुद्र परयाय होने पर भी वेह द्रब्र सुभाव सुद्ध असुद्ध परियाई में नहीं आया नहीं आया नहीं आया ठीक है आगे का पेराग्राफ देखो 83 पीच पर पेराग्राफ है ऐसा अनंत गुण रूप बेहद अपन मिच सकती का तुमको दिखा बेटा पेज नंबर 83 पेराग्राफ मिल गया आपको कहा है काँ से सुरूआ पेराग्राफ एसा अन्त अब स्माइलिंग आई तुमारे पेज पर है अब लगते हो तुम अंगला टेन पर ज्यारती हो हाँ देखो उसकी दूसरी पंक्ती दूसरी पंक्ती देखो अहाँ के बाद है सम्मिस द्रश्टी को सम्मिक द्रश्टी को यह देखो नहांपर कहा लिखा है किसे सम्भिक दर्शन की परियाए के ना है वो सम्मिक दर्शन परियाए लेकिन घजब है वो सम्मिक दर्शन की परियाए में कि उसने परियाय का क्या किया लक्ष छोड़ा परियाय ने परियाय पना नहीं छोड़ा है क्या छोड़ा है लक्ष छोड़ा है किसका परियाय का फिर से बोलता हूँ विसे बहुत गंबीर है और इतना सरस है इतना जंकरत करने वाला चित्त को है जैसे सावन की घटाओं में मोर का मन और वह निरत्य करने लगता है ऐसे गुरुदेव स्री के प्रबचनों को पढ़कर मन जूमने लगता है मन मयूर नाचने लगता है अहो क्या हमारा ऐसा भी योग बना है कि हमको ऐसी बात सुनने को मिलेगी कि सम्यक दर्शन किसको कई ये कि जहां परियाए से लक्ष छूट गया सम्यक दर्शन क्या है परियाए है के द्रब है परियाए है बराबर है तो सम्यक दर्शन की परियाए किसको कई ये कि जिस परियाए में परियाए का लक्ष परियाए छूट गई ये नहीं परियाए छूट गई सम्यक दर्सन छूट गया ये नहीं सम्यक दर्सन में क्या छूटा है परियाए का लक्ष छूटा है समझ में आया तो जब परियाए में परियाए का लक्ष छूटा तो लक्ष भी ना तो परियाए रहती नहीं तो किसका लक्ष बचा जब परियाए का लक्ष छुट गया तो बस द्रब्य बचा में द्रब्य बचा गजब की बात है कितना सरल है बहुत सहज है बहुत सभाविक है कुछ दरसल में यदी देखा जाए तो कुछ करने का भी नहीं, रवर नहीं होती रवर बैंड तुमने देखी न, अब रवर बैंड को यू करने के लिए तो फोर्स चाहिए, फोर्स समझ गई, फोर्स चाहिए, उके, और वे अपने में आ जाए उसके लिए क्या चाहिए, फोर्स छोड़ दो, फोर्स छोड़ा और वो अपने सुभाविक के साम है आगे ऐसे ही उस उप्योग रूपी रवर वेंड में क्या चाहिए कि तूने जो बाही फोर्स लगा रखा है उसको तू क्या कर दे छोड़ दे तो क्या होगा उप्योग उप्योग में आज़ेगा इसका नाम सब्बाद है आता है तुमको समझ में आते के नहीं आपको क्या करना बोलो अच्छा ये बताओ कि रवर को खेंचने के लिए तो कुछ किया देखना ऐसा किया जोड़ लगाया और रवर रवर में आ गई उसके लिए क्या किया छोड़ दिया बस ऐसे ही परियाए ने परियाए में परिया क्या किया लक्ष छोड़ दिया अब जब परियाय में परियाय ने परियाय का लक्ष met कौर दिया तो अब कहां जाये कि अप कहां जाईए कि अप आपको शंका होती अब रवड कहां जाई भी कि अपने में आ जा js Аप से ही ये उपियों कहां जाएगा अहां द्रब की द्रश्टी हो जाएगा ये कला है ये सम्मेक दर्शन की भेद ज्यान की कला है पॉइंट समझ में आया आगे देखिए क्या कहते हैं यहां पर कौन सा पीछ चलता था है भेद नो परकार के भेद है ना देखो सम्मेक दर्श्टी की परियाई ने जो लक्ष छोड़ा परियाई का उसमें गुर्देव स्री ये कह रहे हैं जो परियाई के नो भेद है ना जीब अजीब पुन पापादी उसमें संबर निजरा मोक्ष भी सरीक है तो कहते हैं नो परकार के भेद हैं उनका लक्ष छुड़ेया ऐसा नहीं के मोक्ष का लक्ष तो रखा और बाकी का लक्ष छो एनाई उसम्मेक दर्शन की परियाई ने स्वयम सम्मेक दर्शन परियाई है तो सम्मेक दर्शन की परियाई ने सम्मेक दर्शन रूपी परिया का अभी लक्षा सुष परियाए का नाम सम्यक दर्शन है अरे बहुत है अजफ गजब बात है बात कि सम्यक दर्शन क्याइद जिरे बहुत है जो परियाए सम्यक दर्शन की परियाए Otherwise किसका लक्ष छोड़ा सम्यक दर्षन का सम्यक दर्षन क्या है परिया है तो सम्यक दर्षन सम्यक दर्षन का भी लक्ष तब सम्यक दर्शन प्रकट होता है इसे क्या लगता है गुड़के पुवे बना लिए और गरम गरम सर्दी में खा लिए क्या हो गया कि सम्यक दर्शन आज के आनंद की जैव बात हो गया का हो गया ख्याल में आया के नहीं है जे ही चल रहा है आज के आनंद की जैव बहुत बढ़िया अरिकायका बढ़िया हुआ अभी तो कुछ हुआ ही नहीं सम्यक दर्शन किसको कहना कभी कितना ख्याल अंदर में आता है कि इस महापुरुस की एक एक पंक्ती में कितना सार भरा पड़ा हुआ है सम्यक दर्शन की परियाए ने किसका लक्ष छोड़ा सम्यक दर्शन की परियाए अभी नो है नो भेद है ना तो उसमें संबर हुआ संबर निर्जरा बरावर है तो सम्यक दर्शन जो पहला परगट जा तो सम्यक दर्शन की जो प्रगटता हुई तो वो परियाई के लक्ष से हुई के द्रविक के लक्ष से बराबर है समझ में आया आपको अब इसकी और प्रक्रिया समझ लो सुन लो आद क्या करना पड़ेगा ये रवर बेंड है बराबर है ठीक है ये रवर बेंड में आ जाए इसके लिए क्या करना पड़ेगा किसे चोड़ा है इसकी चोड़ने में अनंत पुर साथ है नहीं आया समझ और अब जी क्या करता है कि ये रवर बेंड को यो तो पकड़े रहता है और फिर आँखे मूद लेगा और पदमासन जमा लेगा और महावी जिनाले में चला जाएगा महावी भगवान के सामने बैठेगा और यू करके रवर वेंड पकड़े हुए है और ऐसा ध्यान कर रहा है कि रवर वेंड रवर वेंड में आ गई कुछ समझ में आया ये बड़ी मौटी भूल रहती है हाँ हम तो जहाजा जाते हैं न तो वे लोग बहुत बड़े बड़े अपनी बाते हमको सुनाते हैं लोग ये चाहते हैं कि तुम ये अपना इस पर ठपा लगा दो कि हमको सम्मेक दरसन हो गया तो हमने कहा भाई साब हम तो तीन काल में नहीं लगा सकते हैं एक ठर्मा मीटर है आगम उनसे लगवा लू जा करके निसाब बो तो लगा गया हैं तो मैंने कि भाई साब उनसे फिर लगवा लू हम तो नहीं लगा सकते समझ में कुछ आया क्या बोला यह ऐसा हो गया जैसे वोई मोती चूर का लड़ू मुँमे रखकर के भगवान के आगे बैठ गया बराबर है मुँमे लड़ू है ठीक अब भो क्या सोच रहा है कि मेरे मुँमे लड़ू नहीं है निश्य से नहीं है बिवार से है निश्य से नहीं है विवार से है अरे मुक्षूओ तुम क्या मूर्ख हो गया हो क्या हो गया है तुम्हें कुछ ख़बर है क्या होता है भेदव्यास किसको कहते हैं अंतरौन मुकी अभ्यास असमान जाती द्रब परियाए सरीर में बेठा रहता है और भगवान आत्मा भजता रहता है अरे भाई असमान जाती द्रब परियाए में आत्म पने बेठा रहता है और मैं खरीर से भिन हूँ मैं द्रब कर्म से भिन हूँ मैं भाव कर्म से भिन हूँ अरे बेठा तो महाँ पर है तू भिन ने कहां से हो गया बात कहां की चल लिए कि परियाए ने किसका लक्ष छोड़ा अब लक्ष तो छोड़ा नहीं और द्रब रूप अपने को अनभब कर रही है भाई ये छलियापन ये मायाचारी जिनमत भिसे संभवे ये बाली बात को समझ में आया आपको थोड़ी मूल बूल बात आपके ख्याल में देनी हैं बस मेरे को अब इसमें कई रेफरेंस आये हैं बता सकते हैं कितने कितने रेफरेंस आये हैं एक हमारे वो वारडन जी है ना उनका था देखो 84 पेज़ पर थोड़ा वारड़न जी देखना आप 84 पेज़ पर यही था ना आपने उस दिन जो चर्चा की थी हमसे देखे पेरा ग्राफ है यहां पर प्रभू तू सुन तो सही मिल गया पेरा ग्राफ आपको देखो क्या सुन तेरी जितनी महत्ता की मातों वाली माप्रभू वह चीज है वह चीज तो सुने के आधीन फ्रगट होती है बराबर है अब इसको थोड़ा गुर्देव सिरी ने खुलासा किया क्या खुलासा किया कि जो सुरुत ग्यान का निश्चे अंग है देखो सुरुत ग्यान में दो अंग है एक निश्य अंग है और एक व्यवाब है किस में है सुरुत ग्यान सुरुत ग्यान भी प्रमाण है भले वो परोक्ष सही पर प्रमाण है बराबर है थोड़ा न्याय समझ लो भाई किवल ग्यान प्रतक्ष प्रमान है सुरुत ग्यान परोक्ष प्रमान है तो प्रमान तो दोनों में कोमन है अब प्रमान का क्या रथ हुआ कि जो बस्तू द्रब्य रूप और परियाई रूप है ऐसी दोनों ही रूपता उसके अंदर है किस में बस्तू वस्तु में नित रूपता भी है और वस्तु में अनित रूपता, अनित रूपता माने परियाथी, ये दौनों रूपता वस्तु में प्रतेक समय पर है कब से है अनादी से कब तक रहेगी सिद्ध परमात्माओं को ये दो रूपता है के नहीं है द्रव्य रूपता भी है और लेकिन वो केवल ग्यान परमाण बराबर प्रतक्ष है यहां हम को माने ग्यानी धर्मी जीब को सादक जीब को उसका जो सम्यक प्रमाण है वो किस तरीके से है के द्रव्य रूपता और ग्रूपता दोनों को जानता है एक समय पर एक ही समय पर दोनों को जानने रूप रहे उस ग्यान को प्रमाण ग्यान कहते हैं बराबर क्याल में आ गया दोनों माने क्या द्रब्य और गुण नहीं अभी पर ही आई अनंत गुणों के समधाय वाला वो तो द्रब्य कहते ही आ गया उसके अंदर वो तो आ गया उसके अंदर उसमें तो understood है बराबर नहीं समझ मैं आया गुणों भी ना का द्रब्य होता है क्या नहीं होता है ना अनंत गुणों के समधाई को द्रव कहते हैं बराबर हैं तो ये दो हुआ एक आत्म वस्टू में दो है तो कौन एक द्रव रूपता और एक अरे तुमको समझ में नहीं आ रही है ना आदी रही है समझ में नहीं आई हो तो समझा देते हैं हम नहीं आई ना देखो ना भी तो बोल सकते हो बेटी बाप की है बोलो नहीं आई ना समझ में लास्ट की बात नहीं आई समझ में और लास्ट में ही तो बात कही है बात की तो बात नहीं खा कही है जैसे सुनो सौने का सौने की अंगुठी बराबर है अब इसमें ये वताओ द्रब क्या है और परियाए क्या है सोना द्रब है और अंगुठी अब दोनों हैं के नहीं नहीं समझ में आया एक दुकान खोली तुमारे पापा ने क्यासी दुकान खोली वोला पंड़ जी मैंने सौने की दुकान खोली है मैंने भाई साब बहुत अच्छी बात की है लेकिन उसमें ऐसा है के अंगूठी तो आप ले जाना आग रहा और सौना मुझे दी जाना ऐसी दुकान खोल सकती है कोई नहीं खोल सकती सौना भी है और अंगूठी भी है ओके तो ऐसे ही द्रब्य भी है और परियाएं ठीक अब अपनी बात का आएगी चल लिए ये शुरुद ग्यान परमाण की परोक्ष परमाण की बात चल लिए है तो वो ये कह रहे है दो अंस हो गए दो अंस कौन हो गए एक द्रब्य अंस और एक परियाएंस ओके समझ में आ गया अब वो क्या कहते हैं कि ये शुरुद ग्यान ये सुरुद ग्यान जब उपयोग आत्मक ने रूप से द्रब्य अंस को पकड़ता है तो उसको कहते है निस्चे अंस और जब ये वस्तू के परियाई अंस को पकड़ता है तो उसको कहते है हम विवहार अंस बराबर है बराबर हुआ वस्तू में दौनों अंस है के नहीं और सुरुत ग्यान में भी हाँ इसा है मुख्य गौण की बात है जब इधर लगाया तो निश्य की मुख्यता हो गई इधर क्या हो गया गौण हो गया जब इधर लगाया तो यह मुख्य हो गया ये क्या हो गया गौण हो गया तो दौनों अंस बस्तू में है के नहीं और दौनों अंसों को जानना सुरुत ग्यान में है के नहीं तो जब सुरुत ग्यान जैसे कववे का दो आख है और उसकी पुतली एक जब इधर चले तो इधर से देखे इधर चले तो इधर से देखे ज उसको क्या कहते हैं बेवारन के दो भीद है निस्चे और विवार ले वह है वहद नहीं तो प्रमाण है उसके दो भीद है निश्य और दिवहार उन मेंसे जो एक निश्य अंस है वैस यह बहुत मैतफूर बात है जो निश्य अंस है सुरुद ग्यान का जो निश्य अंस है वो सुभाव तक जाता है सुरुद ग्यान का जो परियाई अंस है वो सुभाव तक नहीं जाता है इसलिए निश्चे अंसकी बात करी और परियाए अंसको गौण ऐसा ख्याल आ गया देखो गुर्देव के रेफरेंसेज भी है एक दो मिनिट और लेते हैं बस आपके अच्छा हमें ख्याल में रहता है आप सुबह पांच बजे उटते हो गंटी बसती है आपकी एसी ठंड पढ़ रही है कुरा पढ़ रहा है बराबर है ठंड आपको लगती है सौल मैं ओडता हूँ ए बच्चे बहुत त्यारे बच्चे हैं यह के मंग लाए ठंके एक से एक चुन-चुन करके लिए जाते हैं यह दस रुपए की मटकी को ठंडी से वो यह रुपए से ददस वार बजाता है और हमारे यह तीन-तीन-चार-चार विद्वान हमारे लुआड़या जी तो चार-चार विद्वान दो-दो स्रिफ्ट ठोक-ठोक करके बजा-बजा करके ऐसा बच्चों को लेते हैं यहां पर देखो क्या कहले हैं देखो रेफरेंस आया यहां पेराग्राफ है रेफरेंस आया गाथा उड़नचास का देखो यहां पर पेच पर उड़ंचास गाता का रेफरेंस आया उससे नीचे के पेराग्राफ में नियम सार का रेफरेंस आया जिस नियम सार के रेफरेंस में उन्होंने भागबत कता की बात करी ये चौराणवे नमबर की गाता प्रबचल सार में भी सब्दाया है फिर क्या रेफरेंस आया 85 नमबर पर कलस्टी का कलस्टी का का आया ये कलस्ट नमबर 8 की संभावना मेरे को इस मरती में आती है जो कास्ट की यंगनी आदी की बात करी है या 9 नमबर में है ऐसा कहीं आठ और नौ के अंदर कलस्टीका की भी बात मद्दराजमन पंड़ेज़ाब की भी लिए बराबर और देखो पेज नंबर 87 पर देखो गाथा नंबर 11 समयसार का रेफरेंस आया गुर्देब के एक घंटे के प्रवचन में कितनी फिल्में दिखा देते हैं नियमसार की, कलस्टीका की, समयसार की बराबर हैं यह यह दिखा दे हैं देखना भी और देखेंगे और फिल्में देखेंगे आपको पेज नंबर 88 योगसार नीचे में देखो योगसार योगसार का भी यहां रेफरेंस लिया गया मैं आप कहेंगे यह सब बताने की क्या जरूरत है अरे यह कल दरसल में आपका है हमारा तो डूबता हुआ सूरज है तुमारा उदेयागत सूरज है हमारी जितनी भी आसाएं हैं वो आप पर टिकी हुई हम चाते हैं हम हिर्दे से चाते हैं यह जिन्वानी की पवित्रता है यहां पर यह स्वाध्याए भवन में हम बैठे हैं हम चाते हैं यह गुर्देव स्री के जो प्रवचनों की जो गंभीरता है उसकी परंपरा आप लोगों के ही हाथ में समर्पित करते हैं इसलिए आपको हम ये बताते हैं किस तरीके से स्वाध्धाय करना कितने रेफरेंसेस दिए क्या क्या किया जब तुम्हारे घर में बड़े भाईया की साधी हुई और ड्राइ फ्रूट का जब वो टोकरी आई तो उसके अंदर काजू भी है हाँ हाँ अख्रोट भी है हाँ हाँ किश्मिश भी है हाँ हाँ और और क्या क्या होता है ऐसा देखते के नहीं देखते ऐसे ही एक घंटे के प्रबचन में गुर्देव स्री के ऐसे आपकी अजब गजब बातें इसके अंदर आई हैं अब हम कल से तेरे नंबर की गाखा प्रारंब करेंगे विस्तार हो गया है तीन सेसन हो चुके है आई हैं इसके इसके हैं रसे जाधर शेखते तेरे बाते हैं आई हैं धगर जाद लोग जपकी ऊजब गजब जब बातें हैं आई हैं